नमस्कार मैं गोर और आप देख रहे हैं N1 Live हरियाना हरियाना में विधानसवाज चुनाव अपने सिर पर हैं हरियाना में विधानसवाज चुनाव आने वाले हैं और तकरीबन एक माहा का वक्त रह गया है और इसी बीच इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौझूद है सीनियर जर्नलिस्ट बलबीर जंडू जी सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका तनवाद तो चलिए सबसे पहले आपको पता दूँ कि हरियाना में जो सिचुएशन है वो विन-विन सिचुएशन है अभी जो इलेक्शन का टाइम है तो हर जगा माहोल जो है वो इलेक्शन और कॉंगरेस के बीच और सर हमारे साथ मुझूद हैं सर से जाना चाहेंगे कि सर सबसे पहले मुझे ये बताएं कि हरियाना में जो इलेक्शन होने है यह रियानामे जो चुनाव है उसके मेन मुद्धे क्या रहेंगे लोग डेकर वो डालना चाहेंगे उन्दे विच जो पिछले समेच वापरे हागा क्योंके किसान अंदोलन जड़ा पहलना होया सी गा वी सो वीच ओ भी हिर्याना दी तर्तीते ही होया सी गा जड़ा दिल्ली बाॉडर दे उत्जी किसान बैठे रह सी और लग पागो एक साल तो वद समा चलिया सी और दे वी हिर ओंतर्तर होनी सी थे कसान ना ने एक जग का आथे उन्दे हैलिकाप्टर कृम ही नहीं सी उत्तरण पिल्कुल इक सित्थिष जड़ा उस्तरह भी बनी ह Suga सर्वेसे वालिया जड़ेवालने वाली znaczy जो जब्ल है उड़ा उस जचला जाना सी ता उननों छब्मू बाडरते खनारी बाडरते रोक देता गया और उर रोकन तो बाद लगातार एस गाल दे लई उस घर्श कर दे रहा किसानों दिली जानता जाए पर हर्याना सरकार ने उननों उत्थे रोकन दे लई पलीस दी जिस ता अंगना वरतों की ती एक किसान लगातार वजया रहा और उत्थे पलीस ताइनात रही और उत्थे बकैदा किलना ठोक देती हैं गया दिवारां कर देती हैं या बैरीकेड लाते गया उननों अगेनी जाता गया होन ओ मामला जदों पंजाब और हर्याना हाई कोट ने बकैदा उस गाल दे विच उननों बा हालनी होया और उन मामला दवारा स्प्रीम कोट लेज़े हृकमा दे हिते के दो स्टमबर द्वारा संभाई होनी हैнихदिकल्ग तो सिप्रीम कोट ने क्या है эту जिए निए नरा रहा है उननों ख mask commandments हो और ऑ और हमें खुल लेग हैं और आज वी हलनना बाना मीटिंग हो हो यह बतियां पर थी और किसान दे हो तो उन राज नहें और औो गिन्स चाहि भी है के और दुसरे मुल्ड़ा मैं आठीक की स्कीम है अगनी स्कीम है और उस्दा बड़े वड़े पदर ते जड़ा है विरौध हो रहे हैं और तीसरा मामला है जुड़ा होया बकैदा जड़ी है मेला पहलवान है और पहलवान और जो बीजेपी सरकार है उसके बीच में भी खीस्तान चलती रही है और उसके बारे में भी आप बता जड़े विच लंबा जड़ा समा जड़ा तनुजाद होएगा कि जड़ों परिजपूशन सिंग शरन सिंग होंदे सी किष्टी फडरेशन परदान ता उस समें ओ जड़ा मामला जड़ा बहुत उठया सी गा और जड़िया मेला पहलवान सी उनने जनतर मंतर दे इस गाल लई उस दे वरोदत तर नामी लाया सी गा पर सरकार ने उनना दी गाल नी सुनी उदों भी कोशिश की ती गई उननों के पलीस ने उनना ते लाठी चार्ज कीता उनना जिस तरह बहार होया उस तो जड़िया समुच्चा जड़ा हरे ने खाप पंचेतां सी जड़ा जाट पाई चारा सी उस दे वेच एस गालदा रोश भी सी और और रोश जड़ा हैगा उन्दे पार्टी जनता पार्टी दे खलाफ उदों भी उनन उस्तो जड़ा मामला सामने आया जिस तांगना उसना में वार किता गया जड़ों щоб ओल की झाई और उथे वी को जो को जड़ा उनने पहली प्राप्जिदी है तो बास जड़ा हुन अगे वद ना सी तो जेस किसम दियां गल्ना होते सामने आईयां उसने में जड़ा जाट पाई चारे ते खास करके एक जड़े मेला पहरवान खटारी लोग सी गे उना दे वेचे के नराशा जड़ी है वो पैदा भी होई ते हर्याना सरकार दे वरो दरोस ते गुसा भी आया ते सो इस करके लगदा है कि जड़े तेन चार गल्ना है गयां एकता ए जड़ियां है गयां मुख तोरते तेन मुदे और चौथा जड़ा के उनना ने स्थाप्टी वरोदी लेर है कि दास साल तो लगाता रो सरकार सी ते जो कुछ उनना ने वादे किते ओ पूरे नहीं होए और वो सारी स्थितिते अपना मुख मंतरी भी बदलना प्यासी सारी जड़ियां गल्ना जनत उसी कठा है नहीं करके देख देओ किते नहीं किते लगदा है कि एस दा जड़ा पार्ती जनता पार्टी नहीं नुक्सान अठावना पैगा क्योंकि एस दा जड़ा प्रगटावा है वो लोकसभा चोन आपको नहीं लगता कि चलिए बीजेपी की बाते आपने बतादी कि बीजेपी में यह चीजेशें हैं जिनसे लोग उनसे नराज हैं पर क्या अब दूसरी बात अगर हम करें तो अगर कॉंग्रेस की इस्तिती अब मजबूत है लेकिन कॉंग्रेस के बीच में भी मतभेद ह है इसको यह तो लगता है कि हम 10 साल से बाहर वैठें है सता से दूर बैठें आपको क्या लगता है हूड़ा या शेल्जा क्योंकि शेल्जा भी कहा चूकी है कि मैं विदान्सभा का चुनाव लड़ना चाहती हूं उदर से हुड़ा फ्रुद लजने की तियारि में देखो कि जमीनी पंदर ते विचर दे हैं जिनाने चोन लड़नी हैं जड़े लुकांच रहीं दे हैं उन्हें लगदा है कि किते न किते ऐस वार कांग्रेस दा पलड़ा पर आपको लगता है कि क्या पिछली बार कितरा जैसे टिक्ट वे तरन में कोई गलती हुई तो कांग्रेस फि विच्छों कुछ नराज भी होंगे नराज होके पार्टी तो पासा भी बट सकते हैं वो दूसरे पासे जाके भी खड़ सकते हैं कोई अजाद भी लड़ सकते हैं सो इनना चीज़ जांदा जिड़ा किना को नुक्सान होंदा एता देखना ली गला समाई दसेगा पर यह ज पर यह जरूर है कि जिस तरह उनना ने हाई कमाड ने ऐस वले पंदर सेंग खुड़ा नो सारी कमाड देती है ता उस तो लागदा के किते ना किते उनना नो अंदर बठाके इस गाल नो समझाया गया है कि सता जदो आजेगी तो फेरता तुसी जो मर्जी गाल कर साकते हैं बंदर सता नी पहुंचे दो छोना होनी है तो छोना ने की फटवा से होना है किवरी हुना ने कि गाल पर जांदे आ उनने ना सारी छोनी खराब है जाना बिल्कुल तो असकार के एस सारी चीज जांदे इन लिए समां बहुत है क्योंकि तुसी देखो ना 12 स्तंबर तक ता जनना एक जनता पार्टी सी, और दे किन्ने वदा एक सी, जड़े टुटे के दूसरी पार्टी यह चले गया, बिलकुल, बिलकुल, किसे नो टेक्ट नहीं मिली तो दुझे था था चले गया, जी जी बोली बोली तो ए सारी जड़ी स्थिति हैंगी है, उन्दे वेचे कांगर सरकार रही हैं हरिया में वही सरकारे में चलती आई तो आपको लगता है की केंदर में बीज़ेपी सरकार है, तो उसका फाइदा को मिल गा कोशश का कारण यह पर उनकी को मलेता है देखना लिगाला हुदा रही है कि जो कोई 10 साच ओछ देखनों नहीं टो है जाहर और तीस्रा जड़ी काला है उए है कि नरेंदर मोधी जड़ा पहला वाला जादू सी ओ नहीं रहा वो नीरिया ते उन Beanree जिए नडे दे चेज़आ लड़िया जाना है आप है जहे लड़े जाएगी कि नहीं लड़ी जाएगी क्योंकि कांग्रस वेज़ता है बड़ा साफ है बेशक plugged पर पिंदर सिंग हुड़ा दे चेरे ते ही चेडी चोन है वो हो रही है कोई किसे नेशनल लीडर नो उन्हाने प्रजेक्ट ने की तब पामें कि उन्हाने एक क्या है कि जो भी साधी चोन होएगी उस अवदेली मुखमती जो नतीजे आजनगे एम मेले बन जानगे उस तो बाद होएगी ये डी बकैदा होना दा ए हैगा पर ए जिरूर है कि हाईकमा ने जिस तरह पंदर हुड़ा दे सिर्थे हाथ रख्या हों दे तो लगदा है कि उन्हाने दिस सिती काफी सपष्ट है गिया हुन की पार्टी जनता पार्टी हर्याना द विच नैफ सिंग सैनी दे चेरे ते चुना लड़ेगी जा नरंदर मोदी दे चेरे लड़ेगी इस गालते भी बहुत कुछ निर पर करेगा चलिए फिलहाल जो बाते हो रही है या जो चीजे सामने आ नहीं उससे ये लग रहा है कि कॉंग्रेस थोड़े एज पर है को लेक अगर हाजर होते रहेंगे सर आपने हमें टाइम दिया उसके लिए बहुत बहुत दनेवाज शुक्रिया